नमस्कार दोस्तों, आज अभी हम ऑटो एक्सपो के अंदर हैं और लगातार यहाँ से हम आपको जो है कवरेज दे रहे हैं। अलग अलग ब्रांड की अलग अलग व्हीकल्स के बारे में हम यहाँ आपको बता रहे हैं और ऐसा ही एक ब्रांड जो है इंडिया का है Joy e-Bike. इस बाइक का आज जो है लॉन्च हुआ है, यहाँ पर कुछ नए प्रोडक्ट्स कंपनी की तरफ से पेश किए गए हैं, उनके बारे में हम यहाँ पर जानेंगे और साथ ही साथ कंपनी की आगे की क्या पॉलिसीज़ हैं उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। फ़िलहाल हमारे साथ कंपनी के जो ग्लोबल बिजनेस देखते हैं सर, वो हमारे साथ हैं और फ़िलहाल हम उन्हीं से बात करते हैं। तो सर सबसे पहले आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आप थोड़ा सा हमें ये बताइए कि क्या कुछ आज लॉन्च किया है कंपनी की तरफ से, क्या पेश किया है, क्या ऑफरिंग आप यहाँ पर ऑटो एक्सपो के दौरान लोगों को कर रहे हैं?
इस बार ऑटो एक्सपो 2023 में हमने तीन प्रोडक्ट का लॉन्चिंग किया है। एक है स्कूटर हाई स्पीड कैटेगरी में जिसका नाम है मीहॉस, और दूसरा प्रोडक्ट है रॉकफेलर जो हमारा एक बाइक कैटेगरी यानी मोटरसाइकिल कैटेगरी में हमने एक प्रोडक्ट लॉन्च किया है, और तीसरा प्रोडक्ट है हमारा एल फाइव कैटेगरी में ऑटो रिक्शा जो वन प्लस थ्री पैसेंजर्स को कैरी कर सकता है। और ये तीन प्रोडक्ट का हमने आज इनॉग्रेशन, लॉन्चिंग और अनवीलिंग किया है यहाँ पे ऑटो एक्सपो में। तो यही है कि ये प्रोडक्ट है हमारी Joy e-Bike की तरफ से for the high speed category product, जहाँ पे हाई स्पीड कैटेगरी में प्रोडक्ट लॉन्च हो रही है।
सर अगर मैं बात करूँ फ्यूचर प्लान्स की कंपनी की, अभी जैसे आपने तीन प्रोडक्ट बताए, आपने अलग-अलग सेगमेंट में जो है वो लॉन्च किए हैं, तो आने वाले टाइम में कंपनी की तरफ से और क्या चीज़ें जो है लोगों को देखने को मिल सकती हैं?
आने वाले टाइम में जो हमारे जो प्रधानमंत्री है और हमारी जो कंट्री का जो फोकस है मेक इन इंडिया या भारत में बनने वाला प्रोडक्ट, मेड इन इंडिया वाला प्रोडक्ट, तो उसको फोकस करते हुए हमने तीनों प्रोडक्ट कैटेगरी में उस पॉइंट को वेरी वेल टेकन केयर किया हुआ है। यानी हम चाहते हैं कि जो भी प्रोडक्ट बने इंडियन डोमेस्टिक कंपोनेंट्स के साथ बने। तो हम हमारी कंपनी जो ऑटो रिक्शा जो लॉन्च कर रही है या हमारा जो बाइक है रॉकफेलर और तीसरा जो प्रोडक्ट है मीहॉस, ये तीनों Joy e-Bike की तरफ से 100% made in India, make in India वाला प्रोडक्ट बनेगा और वो लॉन्च होगा। तो हमारा प्लान ये है कि हम इंडिया बेस्ड कंपोनेंट्स को सोर्स करके इंडियन मेड इन इंडिया वाला प्रोडक्ट लॉन्च करें, ये वाला हमारा फोकस रहेगा।
सर अगर मैं यहाँ आपसे बात करूँ कि आप ग्लोबल ऑपरेशंस जो है कंपनी की तरफ से देखते हैं, तो फ़िलहाल अभी India में जैसे अभी नितिन गडकरी जी भी आए हुए थे, उन्होंने भी बताया कि आप लोग यहाँ मैक्सिमम जो है चीज़ें बनाइए और बाहर जो है उसको आप भेजिए, एक्सपोर्ट यहाँ से आप कीजिए, तो उससे सभी का फ़ायदा है, कंट्री का भी फ़ायदा है। तो ऐसे में कहाँ-कहाँ जो है कंपनी की तरफ से प्रेजेंस मैं सम, समझना चाहूँगा आपसे कि कहाँ-कहाँ पर किस-किस कंट्री में है।
इंटरनेशनल फुटप्रिंट में Ward Wizard Innovations and Mobility Limited की तरफ से हमने शुरुआत करी है अफ्रीका में, तो हमारा एक छोटा सा प्रेजेंस है युगांडा में और अभी हाल ही में हमने नेपाल भी शुरू किया है। तो इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारी कंट्रीज़ जो आसपास उसकी जो देश हैं, बांग्लादेश है, नेपाल है, भूटान है, इस कंट्रीज़ में से बहुत सारी इंक्वायरीज आई है। बट शुरुआत करने के लिए हमने दो कंट्री से शुरुआत करी है, अफ्रीका में युगांडा और नेपाल में शुरू किया है। नेपाल में हमारा शोरूम भी खुल गया है काठमांडू में और अभी दूसरा शोरूम खुलने जा रहा है विराटनगर में। सो इस प्रकार से नेपाल में है दो जगह पे और आगे उधर भी खोल दिया है अफ्रीका में, युगांडा में, ईस्टर्न अफ्रीका में।
शुक्रिया सर। तो ये थे Joy e-Bike के ग्लोबल ऑपरेशंस के ज़िम्मेदार और इन्होंने हमें बताया कि किस तरीके से है कंपनी आगे एक्सपेंशन जो है अपना कर रही है, आज क्या प्रोडक्ट्स कंपनी की तरफ से लॉन्च किए गए हैं, ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएँ खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।